So welcome back on Career Couch with Shubhankar. दोस्तों, हर एक एपिसोड पर हम कोई ना कोई एक नया Career लेके बात करते हैं। लॉ से लेके मेडिकल तक हमने हर एक विषय में बातचीत की। एक और नया विषय हम लोगों ने ढूंढ के निकाला, वो है hospitality industry. Hospitality industry जब हम बात करते हैं तो दिमाग में सिर्फ एक बात आती है, होटल इंडस्ट्री। लेकिन ये बात सिर्फ होटल्स की नहीं है। आज के दिन में जब हम hospitality कहते हैं तो विश्वास मानिए इसमें हॉस्पिटल्स तक आ जाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके भी रूम सेल्स हो रही हैं, उनके वहाँ भी एमआईएस का वही सिस्टम है जो कि होटल इंडस्ट्री में है। ये बड़ी-बड़ी बातें तो होती रहती हैं, लेकिन उसके बावजूद कई और प्रश्न भी मन में आते हैं, जिसमें से एक अहम बात है कि कोविड के टाइम पे जब टूरिज्म कंप्लीटली डाउन था तो होटल इंडस्ट्री पर भी तो एक इंपैक्ट पड़ा होगा। बिल्कुल पड़ा था। और अब जब धीमे-धीमे चीजें सामान्य होती जा रही हैं, तब एक बार फिर से टूरिज्म इंडस्ट्री, होटल इंडस्ट्री वापस अपने रंग में उतर रहा है। तो जो होटल एस्पिरेंट्स हैं, आज हम उनको फिर से एक दिशा देंगे कि होटल इंडस्ट्री में अगर आप उतरने का सपना देख रहे हैं तो आपको प्रिपरेशन कैसे करनी पड़ेगी, अब आगे से हालात कैसे होंगे और इंडस्ट्री हर एक चैलेंज से किस तरीके से निपटने के लिए तैयार हो रही है। तो दोस्तों, hospitality industry के बारे में बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है श्री धीरज कुकरेजा जी को। श्री धीरज कुकरेजा होटल इंडस्ट्री से 29 साल से जुड़े हुए हैं। इस दरमियान वो कई बड़े-बड़े संगठनों के साथ रहे, कई बड़े ऑर्गेनाइजेशंस में इन्होंने टॉप मैनेजरियल पोस्ट हैंडल किया। बाकी की बातें जानते हैं धीरज कुकरेजा जी से। धीरज जी, प्राइम टुडे के स्टूडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। ये हमारा कार्यक्रम है CAREER COUCH. सर, यहाँ पे हम बात करते हैं बच्चों के बारे में, उनके Career के बारे में। तो सर, थोड़ा सा बताएं पहले तो आप अपने विषय में, आपकी जो यहाँ तक की जो जर्नी रही, 29 साल की जर्नी, बहुत लंबी जर्नी होती है, कैसी रही है journey?
Shubhankar ji, thank you very much, आपने मुझे आज स्टूडियो में बुलाया इस टॉपिक पे बात करने के लिए। ये मेरा एक बड़ा फेवरेट टॉपिक है और ये मेरा एक बड़ा फेवरेट टॉपिक है और I am more than happy to contribute. मैंने hotelmanagement कॉलेज में एडमिशन 1989 में लिया था और 1992 में मैं पास आउट हुआ। तकरीबन 29 साल हो गए मुझे होटल्स में काम करते करते और ये एक गॉड की ब्लेसिंग कहिए कि मुझे हर किस्म के होटल्स में काम करने का मौका मिला। रिजॉर्ट्स हों, होटल्स हों, या या टाइम शेयर इंडस्ट्री हो या क्लबिंग इंडस्ट्री हो, वो सिटी होटल्स हों या रिजॉर्ट्स हों, हर किस्म के होटल में काम करने का मौका मिला।
And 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 the going has been good.
Okay, तो ये था आपके एक्सपीरियंस के बारे में। लेकिन धीरज जी थोड़ा सा बताएं कि आपके ज़माने में जब आपने होटल इंडस्ट्री में पांव रखा, आपने once you were hotel graduate, आप बाहर आए, उस समय कैसा होता था? जो स्टार्टिंग होती थी, क्या आपका जो इंटर्नशिप रहा या उसके बाद जो आपकी जो जॉब रही वो किस प्रकार से रही?
तो Shubhankar जी, वो वैसे तो हमारा ज़माना अभी चालू है, ज़माना हमारा अभी बरकरार है, लेकिन जब हम पास आउट हुए 1992 में या जब हमने कॉलेज में एडमिशन लिया तो इंटरनेट नहीं था। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन सोर्स करने के लिए लेटर भेजना पड़ता था, लेटर से वापस जवाब आता था, फिर आप डिसाइड करते थे आपने कौन से कॉलेज में ज्वाइन करना है और कौन सी स्ट्रीम लेनी है। आज वो सब बदल गया है। आज आप over over a phone call या इंटरनेट पर ब्राउज करके सारे किस्म, अलग अलग किस्म के होटल और hotelmanagement के कॉलेजेस के बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस विषय में और किस शहर में नौकरी करनी है।
धीरज जी, एक चीज़ है कि जो बच्चे आज hotelmanagement कर रहे हैं या करना चाहते हैं, उनको कैसे ये डिसीजन लेना चाहिए कि वो वाकई इस इंडस्ट्री के लिए बने हैं?
देखिए, ये कहा जाता है कि आप अगर आप में hospitality की तरफ पैशन है, अगर आप देखिए होटल इंडस्ट्री के अंदर चार पांच मेन डिपार्टमेंट्स होते हैं, जैसे front office, F and B service, जैसे किचन्स, जैसे हाउसकीपिंग। तो आप नोटिस करेंगे अपने बच्चे के अंदर कि उसके अंदर उसकी तरफ हाव भाव उसके नज़र आने चाहिए। आप देखेंगे जो बच्चा किचन की तरफ ज़्यादा जाने की कोशिश करता है या माँ बाप की मदद करने की कोशिश करता है, या जो घर में मेहमान आते हैं उनकी सर्विस में बिजी हो जाता है, या जिसके आप कमरे में जाएंगे आप देखेंगे वो साफ़ सफाई ज़्यादा मेंटेन करता है, तो आपको एक मोटा मोटा आइडिया लग जाता है वो क्या चाहता है, वो किस किस्म के वीडियोस देखता है, वो कैसी मूवीज़ देखता है, वो किस किस्म के स्पोर्ट्स में जाता है, उसके फिटनेस लेवल्स क्या हैं, उसकी पर्सनैलिटी, उसकी कम्युनिकेशन, ये सब अगर आप देखेंगे, उसकी ग्रूमिंग, तो आप रियलाइज़ करेंगे ये होटल्स में जाना चाहता है और होटल्स के अंदर इस पर्टिकुलर सेक्शन में जाना चाहता है। मेरे साथ तकरीबन ऐसा ही हुआ। मेरे फादर्स ने अपरेंटली काफ़ी जल्दी ये डिसाइड कर लिया कि आ, मेरा बेटा इंजीनियरिंग या मेडिकल ना करके hotelmanagement या या डिफेंस फोर्सेस में जाएगा। And as luck would have it, first attempt में हमारा उन दिनों एंट्रेंस एग्जाम दिया और हम लखनऊ iihm के अंदर सेलेक्ट हो गए, जो एक national council of hotelmanagement का एफिलिएटेड कॉलेज है और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है। आ, आ, लेकिन आज आज तो आज तो बहुत ही आसान है। इनफैक्ट आज इतने कॉलेजेस हैं और इतनी ज़्यादा स्ट्रीम्स हैं और इतनी आगे एजुकेशन आगे बढ़ गई है कि आप आपके पास चॉइसेस बहुत सारी हैं, इन्फॉर्मेशन बहुत सारा है। आप आप चाहें तो पहले डिसाइड करें कि मुझे नेशनल काउंसिल के hotelmanagement कॉलेज में जाना है या मुझे स्टेट गवर्नमेंट के hotelmanagement के कॉलेज में जाना है जो जो एफिलिएटेड है नेशनल काउंसिल से। इसके बाद आपके पास ऑप्शन आती है, ये नहीं मुझे करना है तो मैं ऐसा करता हूँ कि प्राइवेट कॉलेजेस में चला जाता हूँ जो इंटरनेशनली एफिलिएटेड है।
फिर हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारी ऐसी होटल कंपनीज हैं बड़ी बड़ी जिन्होंने अपने hospitality के कॉलेजेस शुरू किए हुए हैं। ओबरॉय का अपना Hotelmanagement का है, ललित होटल्स का अपना है, आईटीसी का अपना है और एक ताज होटल्स का अपना है। अगर आप अगर आप चाहते हैं कि इवेंचुअली आप ताज होटल या उस किस्म के बड़े होटल्स को ज्वाइन करें तो ताज का Hotelmanagement का कॉलेज औरंगाबाद में है जिसको ताज खुद मैनेज करता है। ओबरॉय का दिल्ली दिल्ली के अंदर एक कॉलेज है जो एक जो एक होटल के अंदर ही लोकेटेड है जिसको वो ऑपरेट करते हैं। आईटीसी का गुड़गांव में एक कॉलेज है जिसको वो ऑपरेट करते हैं। ललित का फरीदाबाद के आसपास एक कॉलेज है। तो आज बड़ी बड़ी चेन्स ने अपनी hospitality स्टूडेंट्स की नीड को लुक आफ्टर करते हुए अपने कॉलेजेस किए हैं, क्योंकि आज से 10-15 साल पहले नंबर ऑफ कॉलेजेस कम थे और वो जो कॉलेजेस थे उनमें कभी-कभी वो एजुकेशन इम्पार्ट नहीं होती थी जो इंडस्ट्री रिलेटेड थी। तो वो लोग आपको थ्योरी क्लासेस देते हैं और साथ में प्रैक्टिकल क्लासेस देते हैं, जिससे आपको ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज बन के आप एक कंप्लीट प्रोफेशनल बन के कॉलेज से बाहर निकलते हैं।
अच्छा धीरज जी, जैसे कि फिलहाल तो आपने मेरा काम बहुत आसान कर दिया, आपने पूरी डिटेल बिना पूछे ही काफ़ी बता दी, लेकिन मैं साथ में एक चीज़ जानना चाहूँगा। जैसे आपने कहा कि सिर्फ और सिर्फ जो IIHMs हैं उसके अलावा भी अब कई ऑप्शंस हैं। कई प्राइवेट होटल्स ने अपना अपना एक ट्रेनिंग सेंटर, एक इंस्टीट्यूट खोल दिया, जिससे शायद बच्चों को ट्रेनिंग पहुंचाने में, उनको उस लाइन को समझने में बहुत आसानी होती है। लेकिन धीरज जी, इसके साथ ही बात यह है कि जो एस्पिरेंट्स होते हैं, जो नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स, वो बहुत बड़े हैं, राइट? IIHMs में सीट्स कम हैं, जो टॉप होटल्स हैं वो भी अपने सिलेक्शन क्राइटेरिया को उतनी हाइट पे रखते होंगे। सर एक चीज़ जानना चाहूँगा, despite all the things, right, अगर एक होटल एस्पिरेंट अगर कोई है बच्चा, वो निकलता है, so how does he should how should he try? उसका जो बैकग्राउंड होना है, उसकी जो बेसिक जो स्टडी uh, होनी है वो कैसी होनी है? Should he be from the science side? क्या उसको आर्ट्स बैकग्राउंड में होना चाहिए? कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट जो उसके लिए इंपॉर्टेंट हो, तो क्या है?
तो जो नेशनल काउंसिल के कॉलेजेस हैं जो सबसे ज़्यादा नंबर्स हैं इस वक्त तकरीबन सारी स्टेट कैपिटल्स के अंदर हैं और कुछ नंबर टू सिटीज़ में भी हैं, उन सब के अंदर आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपकी नॉर्मल जनरल एप्टीट्यूड के ऊपर होता है। आप साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको जनरल अवेयरनेस है, आप आप और अगर आप अगर आप अगर आप मीडियोकर स्टूडेंट भी हैं और आप आप उस इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं और अगर आप छोटा सा एक क्रैश कोर्स कर लेते हैं जिसके अंदर आपकी ग्रामर या आपकी सॉरी जनरल नॉलेज वगैरह इंप्रूव हो जाती है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जो प्राइवेट कॉलेजेस बहुत सारे मैंने बताया, कुछ तो बहुत बड़े हैं, कुछ कुछ छोटे शहरों के अंदर थोड़े छोटे कॉलेजेस भी हैं, वो भी बहुत अच्छे हैं। इनफैक्ट ये आपको जान के प्रसन्नता होगी कि तकरीबन तकरीबन जितने भी स्टूडेंट्स पास आउट होते हैं उनकी जॉब ऑलमोस्ट एश्योर्ड है। डिपेंड ये करता है कि आप जॉब किस लेवल पे पाते हैं, वो इस पर डिपेंड करता है कि आपकी अपनी पर्सनैलिटी, आपकी अपनी अपनी ट्रेनिंग, आपका अपना जुनून, अपना पैशन और अपनी आपकी लगन कितनी है। तो जॉब एश्योर्ड है। अब आप किस पोजीशन से शुरू करते हैं, एकदम जूनियर, सुपरवाइजरी या मैनेजमेंट ट्रेनिंग, वो इंटायरली इस पर डिपेंड करता है कि आपने कौन से कॉलेज में गए, कैसी एजुकेशन हासिल की और फिर ट्रेनिंग कैसे की और आगे आप आपने उसको अपने अपने हुनर को कैसे इंप्रूव किया। सो uh, uh, अगर एक
इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो iihm है कि नॉन iihm है, उसका जो खुद का जो एप्टीट्यूड होगा वो ज़्यादा मायने रखता है।
हाँ, तो अगर अगर आप एक देखिए, जैसा कहा जाता है अच्छे कॉलेज में जाने का ये फ़ायदा होता है कि 90% you see if you go to a good college, 90% of the students would probably get better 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 education and better uh, placements. It is not that somebody going कोई छोटे कॉलेज में या या किसी और कॉलेज में जाता है, ऐसा नहीं कि वहाँ प्लेसमेंट अच्छी नहीं होती, यह है कि वहाँ कभी कभी परसेंटेज थोड़ी कम हो जाती है। तो जितना बेहतर कॉलेज, जितना बेहतर शहर, जितनी बढ़िया ग्रुप, उतनी परसेंटेज आपके सक्सेस होने की बढ़ जाती है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि हम सबसे अच्छे टॉप के कॉलेज में जाने की कोशिश करें। अगर हमको नेशनल कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलता है और अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो प्राइवेट कॉलेजेस, खासतौर से वो जो होटल्स खुद चलाते हैं, उनमें जाने की कोशिश करनी चाहिए। यदि वो नहीं तो हमको नेशनल प्राइवेट कॉलेजेस में जो नॉन एफिलिएटेड हैं होटल्स के साथ जाना चाहिए। लेकिन जैसा मैंने कहा, आपकी अपनी क्षमता, आपकी अपनी लगन, आपकी अपनी नॉलेज के ऊपर आपका आपका आगे प्लेसमेंट होगा। प्लेसमेंट्स तकरीबन सबकी होती है, किसकी किस पोजीशन पे होती है वो डिपेंड करता है आपने कितनी मेहनत की और कौन से कॉलेज से पास आउट हुए। मैंने दरमियाने या छोटे शहरों के कॉलेजेस से भी बच्चों को पास आउट होके सीनियर मोस्ट पोजीशन पे जाते हुए देखा है। तो आ, आ, ये आपके ऊपर कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप कहाँ कैसे पढ़ाई करते हैं और कितना उस पर ध्यान देते हैं।
तो सर मैं जानना चाहूँगा कि आखिर जब बच्चा एक बार डिसाइड कर लेता है कि नहीं अब हमें प्रिपेयर करना है, अब मुझे iihm के लिए मुझे उतरना है, कब होती है एग्जामिनेशन से iihm की और किस समय उनको तैयारी जो है तब तक उनकी पूरी हो जानी चाहिए?
देखिए, आमतौर से बच्चे अपने ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स देने के बाद iihm का एग्ज़ाम देते हैं और क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे अपने ट्वेल्थ के मार्क्स को स्कोर करने के लिए मेहनत करते हैं और इसलिए उनका फोकस उस तरफ रहता है। तो बहुत मैंने बहुत नोटिस किया है कि वो जो एग्ज़ाम्स ख़त्म होने के बाद जो फरवरी मार्च में ख़त्म होते हैं, करीब दो ढाई महीने का पीरियड मिलता है जिस टाइम वो अगर चाहें तो इस Hotel Management की के लिए तैयारी कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा, ज़्यादातर क्वेश्चन आंसर्स जो Hotel Management के एंट्रेंस एग्ज़ाम में आते हैं वो जनरल नॉलेज और एप्टीट्यूड से रिलेटेड होते हैं और ये एक बार एक आपने रिटन एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया, उसके बाद आपको अगला जो ग्रुप डिस्कशन का पीरियड आता है उसके अंदर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, पर्सनैलिटी, इन चीज़ों पे ध्यान दिया जाता है। तो मेरे ख्याल से अगर एक एक आदमी अबव एवरेज इंटेलिजेंस रखता है और वो ट्वेल्थ के बाद भी वो दो ढाई महीने का क्रैश कोर्स या किताबें लेके पढ़ लेता है जो पिछले सालों की क्वेश्चंस में निर्धारित होती हैं, उसको समस्या एंट्रेंस में नहीं आएगी। हाँ, ये ज़रूर है कि आपके कितने नंबर आते हैं और आपने कौन सा कॉलेज चूज़ किया है, उस हिसाब से आपकी कट आउट पीरियड निकलता है। तो एक लिस्ट आती है, आपने अपने कॉलेजेस के हिसाब से आपका शायद नाम ना आए, फिर अगली कट आउट आती है, ऐसे तीन चार बार होता है और फिर फाइनली आपको एक जगह ज्वाइन करना होता है। आ, आज कुछ ऐसी भी संस्थाएं, कुछ ऐसे भी होटल्स हैं जो फीस भी नहीं लेते। वो कहते हैं आइए एक छोटा सा डिपॉजिट जमा कराइए, हम आपको पढ़ाएंगे, हम आपको पढ़ाएंगे और हम ही आपको यूनिफॉर्म देंगे, हम आपको हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट भी देंगे। आप हमारे पास तीन चार साल काम कीजिए और उसके बाद अपना जो डिपॉजिट दिया उसको वापस लेके चले जाइए, और यदि आप इमीडिएटली पास आउट होने के बाद दूसरी जगह जाना चाहते हैं तो वो आपका फॉरफिट हो जाता है। ऐसी भी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो अगर किसी के पास फ़ी की समस्या है तो आप ऐसी जगहों पे भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह एक, एक कंपनी है ओबरॉय होटल्स, उनका एक स्टेप प्रोग्राम है जिसके अंदर वो आपको एक्चुअली आपको ऑन द जॉब ट्रेनिंग कराते हैं, आपको साथ साथ ग्रेजुएशन कराते हैं और आपको उस टाइम लीव मिलती है जो कि आप दे सकें, और आपको वो पेमेंट करते हैं। तो basically from day one after class twelfth not only are you learning, you are also earning. आप सीख भी रहे हैं और आप कमा भी रहे हैं। तो तकरीबन इस किस्म के कोर्सेज या इस किस्म की ऑप्शंस हर जगह अवेलेबल है। हाँ, जो स्टूडेंट्स hotelmanagement कॉलेज से करना चाहते हैं, एक थोड़ी सी कॉलेज लाइफ भी इंजॉय करना चाहते हैं और एक अपनी बैक अपनी अपनी कहते हैं रूट्स को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं और फिर आगे चाहते हैं कि हम पास आउट हों, मैनेजमेंट ट्रेनी बने या या सुपरवाइज़र बने, तो उसके लिए hotelmanagement करना चाहिए। अदरवाइज़ जैसे मैंने बताया ऐसी भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिसमें आप ज्वाइन करते हैं और आप कमाते भी हैं और आपके ऊपर कोई कोई फाइनेंशियल बर्डन नहीं आता। ऑफ कोर्स उसके लिए आपको थोड़ा मैट्रिमोनियस होना चाहिए, आपको अबव एवरेज होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग उसके लिए अप्लाई करते हैं और कुछ लोग सेलेक्ट होते हैं। तो आप अगर मन बना लिया है और माँ बाप की मदद करना चाहते हैं तो आप आप ये ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं।
सर, बहुत अच्छी बात बताई आपने कि मार्केट में इस प्रकार के कई अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं जो कि गरीब बच्चों के लिए, उन बच्चों के लिए जिनके पास कम्प्लीटली एक फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, उनको सपोर्ट करने के लिए इंडस्ट्री से खुद से सपोर्ट आती है, बशर्ते उनको शायद एक बॉन्ड साइन करना पड़ता होगा कुछ समय के लिए, उन्हें वहाँ पे काम करना है, तब जाके वो उसको
कुछ समय के लिए, कुछ समय के लिए। करेक्ट।
कम से कम ये दिखा सकते हैं कि भाई हमने आपका फंड यूटिलाइज किया है तो उसका फंड लगा हुआ है, वो एक इन्वेस्टमेंट है जो कि ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से आता है।
इससे आपका सीरियसनेस भी पता लग जाती है, आप कितने सीरियस हैं।
गुड जी। तो सर क्या लगता है ये जो कंप्लीट जो एक hotelmanagement की iihm की अपनी फीस होगी, इनकी अपनी फीस होगी, ये दोनों स्ट्रक्चर में समानता कैसे है, एक अनुमानित?
नहीं नहीं, बहुत फ़र्क है एक्चुअली। अगर आप देखें अलग अलग कॉलेजेस की अलग अलग फीस स्ट्रक्चर होता है। आप आप पाएंगे, देखिए गुड़गांव में कॉलेज है जो जिसको आईएसबी कहते हैं, I S I S H कहते हैं, जो दो ढाई साल पहले खुला है। उसका फीस स्ट्रक्चर बहुत डिफरेंट है क्योंकि वो तकरीबन कॉलेज होटल जैसा है, वो होटल के साथ ही एफिलिएटेड है। आपके आपके लैब्स, आपके रूम्स, आपकी लाइब्रेरी, आपकी आपकी पार्किंग, आपकी आपका रहन सहन, आपका कैफेटेरिया, ऐसा लगता है जैसे आप होटल में रह रहे हैं। तो ऑफकोर्स उसकी फ़ीस ज़्यादा होगी और वो आपको degree सीधा स्विट्ज़रलैंड की यूनिवर्सिटी से दिलाते हैं। आप औरंगाबाद जाते हैं, जो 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 ताज वाले, ताज का ताज कंपनी ऑपरेट करती है, उसका फीस स्ट्रक्चर भी हाई है, लेकिन वहाँ पे बहुत पढ़ाई सुपीरियर है। इनफैक्ट उनका जो करिकुलम है वो नॉर्मल iihm के करिकुलम से बहुत डिफरेंट है। मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। अगर आप hotelmanagement नेशनल काउंसिल से करते हैं तो होटल जो जो आप किचन में जाना चाहते हैं तो भी आप तीन साल बाकी सारे डिपार्टमेंट्स पढ़ते हैं। औरंगाबाद के अंदर अगर आप कलनरी या किचन्स के अंदर जाना चाहते हैं, जिसको एफ एन बी प्रोडक्शन भी कहा जाता है, आप सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वही पढ़ते हैं तीनों चारों साल। और जिन लोगों को किचन में नहीं जाना है वो किचन का पहले साल पढ़ के बाद अगले तीन साल नहीं पढ़ते हैं। तो बेसिकली द फोकस है वहाँ पे lighting management, leadership skill, events management, इस बारे में सिखाया जाता है। नेशनल काउंसिल कॉलेज का करिकुलम है जो बदल रहा है, लेकिन उसको बदलने में थोड़ा समय लगता है क्योंकि वो गवर्नमेंट रन है, तो you know they are proposal. But I am told अभी काफ़ी चेंजेस आए हैं, काफ़ी इंडस्ट्री रिलेटेड हैं। वो इनफैक्ट इंडस्ट्री से स्पीकर्स को बुलाते हैं, स्टूडेंट से मुलाकात कराते हैं, सो that लोगों को रियल प्रोस्पेक्टिव पता लगे।
तो अमूमन ये फीस जो रेंज है वो कैसा होता होगा?
आप अगर आप एक आइडिया लें तो नेशनल काउंसिल के कॉलेज में तकरीबन आपकी रहने, हॉस्टल और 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 ट्यूशन फ़ी मिला के करीब ढाई तीन दो ढाई लाख के आसपास साल का खर्चा आता होगा। ऑफ कोर्स आप इतना और पॉकेट मनी या ट्रैवलिंग, यूनिफॉर्म्स के एक्सपेंसेस वो अलग हैं।
वो अलग है, हाँ,
और अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं तो वो तीन हर साल करीब आपसे चार साढ़े तीन चार साल साढ़े तीन चार लाख ले लेंगे। और अगर आप जो प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स के अंदर है, जैसे मैंने बताया औरंगाबाद है या गुड़गांव वाला है, उसकी फ़ीस आप आप लेके चलिए तकरीबन चार साल के अंदर सत्रह अठारह लाख। और अगर आप चाहते हैं कि एक साल में बाहर, उनका उनके ऑप्शन होती है कि एक साल आप बाहर जाके हडरफील्ड यूनिवर्सिटी, एक्चुअली औरंगाबाद वाले आपको यूनिवर्सिटी ऑफ हडरफील्ड से degree देते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि मैं एक साल हडरफील्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ूँ तो आठ दस लाख उसके और बढ़ जाते हैं। बट यही है, आप वहाँ रहते हैं, आप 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 चाहें तो आपको एक नंबर ऑफ आवर्स की वर्किंग की अवेलेबिलिटी मिलती है, तो आप चाहें तो उससे थोड़ा हो जाती है, लेकिन एक आपका प्रोस्पेक्टिव बदल जाता है, आप लिटरली इंटरनेशनल फ्रेम में आ जाते हैं और वहीं के वहीं आप एब्जॉर्ब हो जाते हैं।
तो उससे भी कुछ अर्निंग हो जाती है।
तो तो फिर मैं एम्फेसाइज करना चाहूँगा, यह ज़रूरी नहीं है कि 18-20 लाख खर्च करके ही, ये तो मैंने फ़ीस बताई, उसके बाद फिर आना जाना, यूनिफॉर्म्स, पॉकेट मनी, वो और 5-6 लाख साल के 4-5 साल के अंदर लग जाते हैं। लेकिन what is important is आप क्या चाहते हैं। प्लीज़ Hotel Management मत कीजिए अगर आप मेहनत से कतराते हैं। प्लीज़ Hotel Management मत कीजिए यदि आप में पैशन की कमी है। प्लीज़ Hotel Management मत कीजिए यदि आप, आपको दूसरी की सहायता करने में मज़ा नहीं आता है।
तो सर ये बात जो थी ये सब थी एजुकेशन के दौरान जो है कहाँ कहाँ आपके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या क्या ऑप्शंस हैं, किस इंस्टीट्यूट में जाके आप कौन सी सुविधा के साथ पढ़ सकते हैं, ये बातें आपने बहुत खूबसूरती से सजा के रखी। अब आता हूँ इंटर्नशिप एंड ऑनवर्ड्स। सर एक बार जब कोर्स ख़त्म हो जाता है तो हर एक लाइन की अपनी एक जद्दोजहद होती है, और जहाँ तक मुझे पता है Hotel Management, इसको मैं शायद नेक्स्ट टू डिफेंस लाइन में सोचता हूँ कि यहाँ के यहाँ पे जो मेहनत है, यहाँ जो ड्यूटी आवर्स है, उसकी कोई लिमिट नहीं होती, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। तो सर आप क्या सजेस्ट करेंगे हमारे दर्शकों को कि आ, किस प्रकार से रहता है, किस तरीके से स्टार्टिंग होती है, इंटर्नशिप किस प्रकार होती है, उसमें उस दौरान में अलग अलग डिपार्टमेंट एक्सपोजर कितना मिल पाता है और इसके आने वाले फ़ायदे, और फिर अपना लाइन क्या वो खुद चयन करते हैं या होटल बताती है कि नहीं आपको इस फील्ड में रहना है?
बहुत बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपने हमसे पूछा है, एंड एंड मैं ये इस बारे में आपको बड़ी डिटेल में बताना चाहता हूँ। देखिए, जब आप Hotel Management कर रहे होते हैं तो थ्योरी एक एस्पेक्ट है, लेकिन मेरे ख्याल से मेरा ये मानना है वो एक छोटा सा एस्पेक्ट है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मेजर एस्पेक्ट है। हम इंजीनियर नहीं बन रहे हैं जिसके अंदर हमको फार्मूला सीखना है, हमको एक्चुअली देखना है कि कैसे एक्चुअली काम होता है। It's more to do with your with your presence and with your with your working. So जो नेशनल काउंसिल के Hotel Management कॉलेजेस हैं, इनके अंदर एक मैंडेटरी छः महीने की ट्रेनिंग होती है जो सेकेंड ईयर में होती है। वो कुछ आधे बैच, कुछ लोग आधे फर्स्ट सिक्स मंथ्स में जाते हैं, फाइव एंड हाफ मंथ्स, और कुछ लोग बाकी फाइव एंड हाफ मंथ्स में जाते हैं और एक महीने की वो एग्जामिनेशन होता है। उस दरमियान अगर आप, मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे स्टूडेंट जो Hotel Management बड़े एक्साइटेड होकर आते हैं, वो छः महीने के अंदर वो आ, पता लगता है उनको कि हमसे काम नहीं होगा और बहुत सारे फेज आउट हो जाते हैं। मेरी डॉटर जब Hotel Management करना चाहती थी और उसने अपनी डिज़ायर बताई, तो मैंने सबसे पहले उसको तीन दिन के लिए होटल में छोड़ दिया जहाँ मेरी एक फ्रेंड थी, काम करती थी। हमने कहा आप अठारह साल के हो गए हैं, आपको ट्रेनिंग अलाउड है, आप तीन दिन में होटल में देख के आइए हो क्या रहा है। वो तीन दिन उन्होंने गया और फिर वापस आके बोले हाँ हम अभी भी Hotel Management करना चाहते हैं, तो हमने उनको आगे परस्यू करने दिया, क्योंकि hospitality industry के अंदर बहुत मेहनत है। ये कह देना ब्लैंकेट की लंबी शिफ्ट्स होती हैं, थोड़ा सा गलत होगा, क्योंकि आ, कभी ऐसा भी होता है जब काम नहीं होता। hospitality के अंदर क्या है, सीज़न है, ऑफ सीज़न है, वो दिन ऐसे होते हैं जब बहुत बिजी होता है, उस दिन अलग से आदमी नहीं आ सकते, उस दिन सबको थोड़ा स्ट्रेच करना पड़ता है। सडनली आपका जो ग्रुप ग्यारह बजे आने वाला था शाम को, वो नहीं पहुंचा, बस खराब हो गई, फ्लाइट लेट हो गई, वो रात को एक बजे आया, उसको लुक आफ्टर करना तो हमारी जिम्मेदारी है। नाइट शिफ्ट के अंदर ऑब्वियसली लिमिटेड स्टाफ होता है, तो आफ्टरनून को कभी कभी स्ट्रेच करना पड़ता है।
ये समस्याएं हैं, ये रहेंगी क्योंकि ये twenty four hour twenty four seven के ऑपरेशंस हैं और इसमें कोई स्टडी नहीं है कि जैसे आप बाकी जगह जाएंगे तो एक रूटीन है, आप आए चले गए, इसकी रूटीन बदल जाती है। आपने ट्रेनिंग के बारे में बताया, किस होटल से आप ट्रेनिंग कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इवेंचुअली क्या करना चाहते हैं, आप इवेंचुअली आपकी डिज़ायर बिजनेसमैन बनने की है, रेस्टोरेंट चलाना चाहते हैं, अपना अपना होटल खोलना चाहते हैं, सिटी में काम करना चाहते हैं, या अपना कैरियर बनाना चाहते हैं जिसमें आप नौकरी करना चाहते हैं for the rest of your life, उस पर आपको चूज़ करना चाहिए कि आप किस होटल के अंदर ट्रेनिंग करने जा रहे हैं। देखिए, जितना बड़ा होटल, जितना बड़ा शहर, उतनी ज़्यादा मेहनत, उतना ज़्यादा क्रिटिकल, उतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन। तो यदि आप अच्छे हैं, आपकी पर्सनैलिटी ठीक है, आपकी कम्युनिकेशन ठीक है और आप फिजिकली फिट हैं, फिजिकल फिटनेस बहुत ज़रूरी है इस इंडस्ट्री के लिए। आप सोचिए, हम जब होटल जाते हैं, हम चाहते हैं कि सामने जो आदमी हमसे डील करे उसकी पर्सनैलिटी को, उसकी प्लीजिंग पर्सनैलिटी हो। तो अगर आपकी अबव एवरेज हाइट है, अगर आपकी कम्युनिकेशन ठीक है, अगर आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी अच्छी है, तो आपको कंसिडर करना चाहिए। यदि इसमें कुछ उन्नीस बीस आपको नजर आता है तो फिर आपको देखना चाहिए वो कौन सा डिपार्टमेंट है। देखिए, किचन ऐसी एक जगह है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ की स्किल चलती है, आपकी कम्युनिकेशन उन्नीस बीस हो तो भी चली जाती है। अगर आपको लगता है कि आपको कम्युनिकेशन आपकी बहुत स्ट्रांग है, if you like meeting people, if you like extending help to people, front office department जहाँ पे आपको जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आपको यही काम करने को मिलता है। लोग चाहते हैं आप उनसे बात करें, आप उनसे बात करते हैं, आप उनकी मदद करना चाहते हैं, वो मदद लेना चाहते हैं।
माफ़ करिएगा मैं टोक रहा हूँ, लेकिन चीज़ ये है कि आपने डिपार्टमेंट सोचा अपने लिए, ये अच्छा है, ये ज़रूरी तो है नहीं कि भाई मैनेजमेंट आपको वही डिपार्टमेंट एलोकेट कर देगा।
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। देखिए क्या होता है, जब आप क्लास, जब आप Hotel Management कर रहे होते हैं और ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, उसके अंदर एक महीने की स्पेशलाइजेशन होती है। आमतौर से स्टूडेंट्स और होटल आपकी वर्किंग के पहले चार महीनों को देख के डिसाइड करता है कि आप इस डिपार्टमेंट के अंदर ज़्यादा काम कर पाएंगे, क्योंकि चार महीने में आपने काम सीख लिया, अब आप एक महीना ऐसी जगह काम कीजिए जहाँ पे आप कुछ डिलीवर कर सकें। एक वो। दूसरा, जब आप कॉलेज में होते हैं और आप ढाई तीन साल कभी किचन में, कभी F N B service, college भी हमारा टिपिकली होटल जैसा होता है, उसके अंदर बेडरूम्स बने होते हैं, उसके अंदर लॉन्ड्री होती है, उसके अंदर किचन होता है, उसके अंदर आला कार्ट किचन होता है, उसके अंदर क्वांटिटी किचन होता है जिसके अंदर बल्क कुकिंग होती है, जिसके बताया जाता है कि बैंक्वेट किचन कैसे चलती हैं, उसके अंदर बेकरी होती है, फ्रंट ऑफिस होता है, हर चीज़ होती है। तो आप जब वहाँ जाते हैं और अगर आप लाइक I said, अगर आप सिंसियर हैं, आपको आपके सीनियर्स, आपको आपके सर, आपके जो टीचर्स हैं वही गाइड करके बता देंगे, क्योंकि उनको इतना एक्सपीरियंस है कि भाई तुम इस लाइन के लिए मोर सूटेबल हो। ऐसा नहीं है कि आप एक बार किसी लाइन में जाते हैं तो आप चेंज नहीं कर सकते। हाँ, इट इज़ बेटर कि आप डायरेक्ट उस लाइन में जाएं जिसमें आपको इंटरेस्ट है, जिसमें आपको ग्रोथ आगे मिलेगी। लेकिन इवेंचुअली ये भी बहुत ज़रूरी है कि अगर आप जनरल मैनेजर बनना चाहते हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं, डायरेक्टर्स बनना चाहते हैं कंपनीज के अंदर, तो आपको सारे डिपार्टमेंट्स की नॉलेज होनी चाहिए। नॉलेज थ्योरेटिकल जो कॉलेज से मिलती है, नॉलेज प्रैक्टिकल जो होटल्स में काम करके मिलती है। आज की तारीख में होटल्स आपको ऑन योर रिक्वेस्ट, आप फॉर एग्जांपल फ्रंट ऑफिस में काम कर रहे हैं, रिसेप्शन पे काम कर रहे हैं, गेस्ट रिलेशन में काम कर रहे हैं, अगर आप बोलते हैं कि कि हमें एफ एन बी सर्विस में कुछ टाइम <clears throat> काम करने का मौका दिया जाए, वो आपको देते हैं। इसको इंटर डिपार्टमेंट ट्रेनिंग कहते हैं। स्टाफ को ये फ़ायदा होता है कि उनको सारे डिपार्टमेंट्स की नॉलेज मिल जाती है। होटल को ये फ़ायदा होता है कि कभी किसी डिपार्टमेंट में थोड़ा स्टाफ ऊपर नीचे होता है तो दूसरे डिपार्टमेंट उसको रेस्क्यू करने के लिए हेल्प आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आज बड़ी फंक्शंस चल रहे हैं होटल के अंदर, तो हमको एफ एन बी सर्विस के ज़्यादा स्टाफ की ज़रूरत है, रूम ऑक्यूपेंसी कम है या हाउस कीपिंग के स्टाफ कम है, तो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। I think it's a win win situation. मेरा ये मानना है, मैंने जो अपने साथ किया, जब जब मैं जब मैं बैचलर था और लॉबी मैनेजर था एक होटल के अंदर, मेरी आठ नौ घंटे के अंदर शिफ्ट खत्म हो जाती थी। मैं रिक्वेस्ट करके अपने जनरल मैनेजर से या अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट से जाके काम करता था। उस दरमियान मैंने सेल्स एंड मार्केटिंग सीखी, उस दरमियान मैंने इंजीनियरिंग के, आ, <clears throat> के, की फाइनल डिटेल समझी, उस दरमियान मैं अपने अकाउंटेंट के साथ बैठ के फाइनेंस या या बजट्स को पढ़ता था जो मेरे डिपार्टमेंट या मेरे लेवल का नहीं था। दैट हेल्प मी इन, जिसमें मेरे को जल्दी जल्दी प्रमोशन मिले। हर एक डेढ़ साल के अंदर मैं प्रमोशन ले पाया, क्योंकि उन लोगों को लगा ये बाकी सब में थोड़ा ऊपर है। तो अगर आप आठ नौ घंटे की शिफ्ट करने के बाद दो तीन चार घंटे और अगर आपके पास समय है, अगर आपको घर जाने की जल्दी नहीं है, अगर आप अभी बैचलर हैं और आप टाइम स्पेयर कर सकते हैं, आपको कोशिश करनी चाहिए कि दूसरे डिपार्टमेंट का आप सीखें, उससे आपको और सिर्फ आपको ज़रूर फ़ायदा होगा।
सर, ये सारी तो बातें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स की हो गई, बट व्हाट अबाउट कलिनरी? मैंने सुना है कलिनरी में बहुत मुश्किल होती है किसी को जगह मिलना।
देखिए, कलिनरी बाकी डिपार्टमेंट्स में आप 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 किसी को काम सिखा सकते हैं, आप टेम्प्रेरी काम करा सकते हैं, आप सुपरविजन करके काम करा सकते हैं। कलिनरी के अंदर तो आपको एक्सपर्ट होना पड़ेगा। पहली बात, कलिनरी हर आदमी कर नहीं सकता। You see, you you have to, you you need to have passion होना चाहिए।
Have that passion.
It is extremely difficult, let me tell you. For example, most of the people are working in the kitchen, they only work in the kitchen, तो वो स्पेशलाइज्ड लाइन है। और अगर जो बाकी डिपार्टमेंट्स हैं वो किचन में भी काम करते हैं, कुछ लोग शिफ्ट होकर फ्रंट ऑफिस चले जाते हैं, सेल्स में चले जाते हैं, हाउस कीपिंग में चले जाते हैं। और इनफैक्ट आप आप कुछ ऐसे होटल्स हैं जिसके अंदर एग्जीक्यूटिव शेफ्स जो हैं वहाँ पे जनरल मैनेजर से बेटर सैलरी पाते हैं, बेटर इज्जत पाते हैं। क्लाइंट्स शेफ से बात करने में ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि इवेंचुअली वो डायरेक्ट बात करते हैं और शेफ ने आपको डिश आउट करना होता है। तो यदि आप में वो स्किल है, यदि आप में वो पैशन है, तो प्लीज़ किचन में ज़रूर जाइए। किचन के अंदर ग्रोथ फास्ट है, किचन के अंदर जॉब फास्ट है। किचन, अगर आप किचन ज्वाइन करते हैं तो आप हिंदुस्तान के बाहर अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आपको क्विकली मिलेगा, बहुत आसानी से मिलेगा।
बहुत आसानी से मिल जाती है।
In fact so much so कि जो अलग अलग होटल के पॉइंट सिस्टम होता है उसमें किचन्स को टेक्निकल माना जाता है और बाकी फ्रंट ऑफिस सेल्स को इतना non technical number of marks जो उसके लिए अलॉट किए जाते हैं वो कम होते हैं। तो किचन स्पेशलाइज्ड एंड
तो धीरज जी, ये सारी बातें थी, आपने अलग-अलग एक डिपार्टमेंट्स का एक बहुत खूबसूरत एक ओवरव्यू दिया और किचन के खासियत बताई, आपने टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों एस्पेक्ट बताए। सर, अब आता हूँ मेन चीज़ पर। कोविड ने अटैक किया, सबसे बुरी तरीके से अगर कोई इंडस्ट्री आहत हुआ तो वो था tourism and hospitality. Sir, Covid के दौरान में होटल्स बंद हो गए, कितने बड़े होटल्स थे जो लॉस फाइल करके क्लोज हुए, और जो छोटे होटल्स थे उनका तो कहना ही क्या, कईयों ने अपने बिजनेस शटडाउन कर दिया, उन होटल्स की जगह पे दूसरे कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस आ गए। सर, इस दौरान में क्या आपको अभी भी लगता है कि hotel industry as a career ये अभी भी उतना ही ल्यूक्रेटिव है?
very very interesting. In fact ये वो टॉपिक है जिसके ऊपर मैं एम्फेसाइज करना चाहूँगा। मेरा ये मानना था कि पहले हम कहते थे कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, अब मेरा कहना है कि survival of the person who is most adaptable. अगर आप if you can adapt to new changes, you you are the one who would succeed. मेरी पिछली ऑर्गेनाइजेशन जिसमें आ, हम लोगों ने जैसे ही कोविड हुआ इमीडिएटली चेंजेस लिए। Obviously we brought down the expenses. हम लोगों ने इमीडिएटली टाटा स्काई कनेक्शंस को बोला हमारे कनेक्शन बंद कीजिए, सारी एएमसीज को बोला हमारे कॉस्ट कम कर दीजिए, सब लोगों ने हमको कोऑपरेट किया, एएमसीज लिफ्ट्स की हो इसकी हो सब हमने कम कर दिया। उसके बाद आ, हम लोगों ने स्टाफ रेगुलेट किया। हमने गवर्नमेंट के पास जाके कहा कि हम हम आपकी मदद करना चाहते हैं और आप बिलीव नहीं करेंगे, हमने आज तक की हिस्ट्री में हाईएस्ट ऑक्यूपेंसी कोविड के टाइम में की। ऑफकोर्स हमारे रेवेन्यूज कम थे, ऑफकोर्स हमको सब्सिडाइज रेट गवर्नमेंट दे रही थी, लेकिन हमारे कैश फ्लोज बरकरार थे, हमारा स्टाफ कम कर रहा था, उनको उनकी रेगुलर पेमेंट्स मिल रही थी। देखिए, एक और चीज कहते हैं ना कि there is always silver lining in this. आज कोविड खत्म होने के बाद होटल्स हर महीने आज तक के पीछे आठ दस साल दस साल के जो सेल्स एक्स हैं उनसे फार ग्रेटर बेटर सेल्स कर रहे हैं। रिजॉर्ट्स में तो जिसे रिवेंज टूरिज्म कहते हैं उसकी वजह से रूम्स अवेलेबल नहीं है। कल ही एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि धीरज हमको एक रिजॉर्ट चाहिए जिसके अंदर बीस कमरे चाहिए छः दिनों के लिए, बहुत अच्छा रिजॉर्ट है शिमला के अंदर, आप बुक कर दीजिए। मैंने वहाँ फोन किया, उनके रूम्स ही अवेलेबल नहीं है। People are really busy, rates are really high, banquets are really booming, people are doing very well. हाँ, एक ज़रूरी है कि कुछ कॉर्पोरेट होटल्स ऐसे हैं जिन लोगों को तकलीफ हुई, कुछ सिटीज़ हैं जिन्होंने बहुत अच्छा किया, कुछ सिटीज़ हैं जो थोड़ी कमज़ोर रह गई। It's a question of one और टू और three months, things are coming back to normal. मैं ये आपको बताना चाहूँगा, ये टाइम है hospitality ज्वाइन करने का, वो इसलिए क्योंकि बहुत सारे स्टाफ मेंबर्स, बहुत सारे टीम मेंबर्स जो पहले होटल्स में काम करते थे, उन्होंने hospitality छोड़ के दूसरी लाइन ज्वाइन कर ली। जैसे आपने बताया हॉस्पिटल, जैसे आप कुछ लोग, कुछ some people went back to the villages, कोई अपने गांव चले गए, किसी ने शॉप खोल ली, किसी ने कुछ और कर लिया। अब इस वक्त वैकेंसीज इतनी ज़्यादा हैं, स्टाफ अवेलेबल नहीं है, और इस वक्त कोई भी अगर ट्रेन मैन पावर है तो उसको इमीडिएटली रिक्रूट किया जा रहा है। तो this is a great time to join hospitality. और ये बात रखना ज़रूरी है, 60-70% ऑफ द पीपल जो पास आउट होते हैं Hotel Management करके वो होटल्स ज्वाइन नहीं करते हैं। Hospitality के कोर्स करने के बाद iihm से या बाकी कॉलेजेस से वो जाते हैं मॉल्स में, शॉपिंग सेंटर्स में, हॉस्पिटल्स में, मोबाइल कंपनीज में, ट्रैवल एजेंसीज में और तमाम नई लाइंस में। क्यों? उन्हें ये समझ में आता है कि जो Hotel Management करता है या होटल्स के अंदर कुछ साल काम कर चुका होता है, उसके अंदर पेशेंस लेवल बहुत हाई होते हैं, उसकी पर्सनालिटी, कम्युनिकेशन, ग्रूमिंग बाकी लोगों से मच बेटर होती है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, हम लोग इसको लाइटली लेते हैं। आप जाइए किसी जगह और देखिए, अगर कोई आपको वेल ग्रूम्ड पर्सन रिसेप्शन हो या हॉस्पिटल हो या कोई डॉट कॉम कंपनी हो, तो आप रियलाइज़ करेंगे वो hospitality से आया है। तो फैसिलिटी मैनेजमेंट, केटरिंग, कितनी जगह लोग जाते हैं। तो सिर्फ Hotel Management करके होटल होटल में काम करना है ऐसा ध्यान नहीं रखना चाहिए। लोग hospitality का काम करके उसके आगे एम बी एस भी करते हैं और फर्दर ग्रो करते हैं। तो जॉब्स की कोई कमी नहीं है, आपको क्या जॉब मिलेगा ये सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड करता है।
Thank you so much Dheeraj ji, आप हमारे शो में आए और आपने हमारे दर्शकों को होटल से जुड़ी हुई, उसकी इंडस्ट्री से जुड़ी इतनी सारी बातें बताई। एक बात आपने बहुत सही कहा कि अब वो समय जा चुका है, जो एक पीरियड था जिसको सल्किंग पीरियड कहते हैं, वो अब जा चुका है और अब ये इंडस्ट्री दोबारा से अपने आप को रेजुविनेट करके पूरे एक फ्रेश एनर्जी के साथ उतरी है। तो this is a very correct time, this is the right time जब आपको, अगर आप होटल एस्पिरेंट हैं, आप Hotel Management करना चाहते हैं या उस लाइन को परखना चाहते हैं, तो ये करेक्ट समय है। क्योंकि ये इंडस्ट्री, जैसे कि अभी इन्होंने बताया कि एक सेल्स होता है, विंडफॉल सेल्स इस समय, क्योंकि एकदम से आपकी कोरोना खत्म हुई, अब सब लोग बाहर घूमने जाना चाहते हैं, तो एक बार फिर से टूरिज्म को बढ़त मिलनी चाहिए, होटल्स को बढ़त मिलनी चाहिए। शायद ये इंडस्ट्री के लिए एक सुनहरा अवसर हो। तो दोस्तों, आज के एपिसोड के लिए इतना ही। आज आपने जाना कि Hotel Management से जुड़ी हुई लाइन के वो बारीकियां जो शायद आपको अपने लिए फ्यूचर डिज़ाइन करने के लिए आसान बने। बताइएगा हमारे अलग-अलग जो सोशल मीडिया फ्रेम्स हैं, प्लीज़ उसको फॉलो करिए। फेसबुक पेज पर जाइए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आपके कुछ कमेंट्स हैं प्लीज़ ज़रूर मेंशन करिए। आपके सुझाव हम हर बार पढ़ते हैं, उसी हिसाब से हम नए-नए आयाम, नए-नए फील्ड्स आपके सामने लाते हैं। तो जुड़े रहिएगा इस शो को बेहतर बनाने के लिए। नमस्कार।